नमस्कार दोस्तों, मैं एयर वेटरन्स आर के शाक्या आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल Nature Tales में स्वागत करता हूँ। आज मैं आप लोगों को पथरी के बारे में बताऊंगा कि पथरी कैसे बनती है और कहां-कहां बनती है। क्योंकि जो भी खाद्य पदार्थ हम लोग खाते हैं उसी से पथरी बनती है। अतः सबसे पहले मैं पाचन प्रणाली, डाइजेशन सिस्टम के बारे में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि डाइजेशन सिस्टम, पाचन तंत्र शुरू होता है यहाँ से। जब हम खाद्य पदार्थ मुंह में खाते हैं, दांतों द्वारा चबाते हैं, तो उस समय यहाँ पर लार ग्रंथियों से लार भी इसमें मिलती है और जितना ज़्यादा हम दांतों द्वारा चबाते हैं उतनी अच्छी लुगदी बनती है इसकी, और इसको लुगदी बनने के बाद इसको आगे निगल जाते हैं। तो ये खाना जो लुगदी बन चुकी है लार के साथ, ये आगे चल कर के भोजन नली, जिसको इंग्लिश में फूड पाइप कहते हैं, भोजन नली से होकर के नीचे यहाँ तक ऐसे जा कर के आमाशय में पहुँचती है। इसको अंग्रेजी में स्टमक कहते हैं। ये बहुत बड़ी सी थैली होती है जिसमें खाना इकट्ठा होता रहता है। जितनी भी देर हम खाना खाते हैं, 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा, ये सारा खाना चबाने के बाद ये आमाशय में इकट्ठा होता है और ये पानी के साथ एक तरल पदार्थ बन जाता है। ये आमाशय में खाना लगभग 4 से 5 घंटे रहता है। इस आमाशय का क्या काम है और इसमें क्या होता है ये बता रहे हैं। इस आमाशय में जब 4 से 5 घंटे रहता है तो इसमें डाइजेस्टिव जूस मिलते हैं, जो ये हरे रंग का पित्ताशय, जिसको अंग्रेजी में गाल ब्लैडर कहते हैं, अधिकांश लोग इसको गाल ब्लैडर के नाम से जानते हैं, पित्ताशय नहीं समझ पाते हैं। तो यहाँ से एक जूस निकलता है जिसको पित्त कहते हैं, और ये पित्त जो है ये हमारे स्टमक में मिलता है जाकर के, जो इस पे वसा युक्त खाने को पचाता है। तो 4 से 5 घंटे में ये खाना पचता है। इसका काम ये भी है कि ये फूलता और पिचकता है, जिससे ये खाना अच्छी तरह से डाइजेस्ट होता है। तो डाइजेस्ट होने के बाद फर्दर आगे ये बढ़ता है। आगे चल कर के ये छोटी आंत, जिसको इंग्लिश में स्मॉल इंटेस्टाइन कहते हैं, ये हमारे पेट में इस तरह से पड़ी रहती है। ये खाना छोटी आंत में इधर से घूमता रहता है और छोटी आंत इस खाने को और पचाती है। फूलना और पिचकना इस आंत के द्वारा फूलना पिचकना से खाना पचता है। और दूसरा काम इस आंत का ये है कि जो हमारे शरीर के लिए उपयोगी चीजें हैं वो छोटी आंत इनमें से तरल पदार्थ और उपयोगी तत्व को शोषण करती है और वो आगे ब्लड में शामिल कर देती है। जो सेमी सॉलिड फूड बचा हुआ छोटी आंत से शोषित करने के बाद आगे बड़ी आंत में आता है। बड़ी आंत की लंबाई छोटी आंत से कम होती है, लेकिन इसका व्यास ज्यादा होता है, इसलिए इसको बड़ी आंत कहते हैं। बड़ी आंत की लंबाई लगभग 5 फीट होती है, जो एक वयस्क जवान व्यक्ति के अंदर होनी चाहिए। बड़ी आंत का काम भी अवशोषण करना है। जो semi solid food, waste food है, उसमें से जो शरीर के लिए ज़रूरी तत्व हैं उनको अवशोषित करते हैं। पानी और तत्व अवशोषित करने के बाद जो सॉलिड वेस्ट बचता है वो धीरे धीरे यहाँ से आगे चल कर के मलाशय में इकट्ठा होता है और ये मलाशय में इकट्ठा होने के बाद समय पर मल द्वार द्वारा बाहर त्याग दिया जाता है। ये डाइजेशन सिस्टम का बेसिक नॉलेज मैंने बताया है। अब मैं बताता हूँ कि स्टोन कहाँ और कैसे फॉर्म होते हैं। तो सबसे पहला है गाल ब्लैडर, कि गाल ब्लैडर में स्टोन फॉर्म होते हैं और दूसरा है किडनी, किडनी में फॉर्म होते हैं। गाल ब्लैडर में स्टोन कैसे बनता है? जो लीवर है इसमें पित्तरस बनता है और पित्तरस का स्टोर पित्ताशय में होता है जिसको गाल ब्लैडर कहते हैं। तो इस पित्ताशय में पित्त इकट्ठा होता है और ये पित्त आगे आमाशय में छोड़ा जाता है। जब पित्त में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा अधिक हो जाती है तथा बिलरुबिन की मात्रा अधिक हो जाती है तो ये स्टोन के रूप में फॉर्म हो जाते हैं। 80 प्रतिशत गाल ब्लैडर के स्टोन कोलेस्ट्रॉल की वजह से अधिक मात्रा में कोलेस्ट्रॉल हो जाता है तब बनते हैं और 20 प्रतिशत के करीब ऐसे हैं जो बिलरुबिन के कारण से बनते हैं। ये स्टोन निकलने का कोई रास्ता नहीं होता है, बहुत पतला और सकरा रास्ता होता है जहां से पित्त आमाशय में जाता है। तो ये स्टोन धीरे धीरे फॉर्म ऐसे हो जाते हैं, स्लज या कीचड़ की तरह से पित्ताशय में इकट्ठे हो जाते हैं। अब मैं ये बताता हूँ कि गाल ब्लैडर में पथरी क्यों होती है। जब शरीर में मोटापा और शुगर होने लगती है तथा रेशा युक्त खाद्य पदार्थ का हमारे भोजन में कम होना होता है तब यहाँ पर पथरी बनने लगती है। पथरी बनने से समस्या क्या होती है, जब गाल ब्लैडर में पथरी बन जाती है तब पथरी के टुकड़ों के कारण पित्त आमाशय में नहीं पहुंच पाता है, अतः पाचन क्रिया में गड़बड़ी हो जाती है जिससे उल्टी महसूस होती है, पेट में भयंकर दर्द होता है तथा कमर दर्द भी हो सकता है। और जब गाल ब्लैडर का पथरी नहीं निकलती है तो गाल ब्लैडर का कैंसर भी हो सकता है। पित्ताशय में पथरी न बने इसका समाधान क्या है? नियमित व्यायाम करें जिससे मोटापा न होने पाए। दिन में अधिक पानी पिएं, सात से आठ गिलास पानी पिएं, रेशा युक्त पदार्थों का सेवन करें तथा मैदा न खाएं, मोटा आटा चोकर के साथ खाएं, नींबू पानी पिएं। यदि पथरी बन गई है तथा अधिक दर्द करती है तो इसका एक ही उपाय है कि ऑपरेशन करके ये कंप्लीट गाल ब्लैडर को बाहर निकलवा दें। गाल ब्लैडर निकालने से कोई परेशानी नहीं होती है। अगर कोई कहता है कि गाल ब्लैडर की पथरी दवाई से टूट सकती है, दवाई से बाहर निकल सकती है, तो इस भ्रम में न पड़ें, क्योंकि पथरी निकलने का रास्ता इतना सकरा होता है कि वहां से पथरी निकलना इम्पॉसिबल होता है। इसका एक ही उपाय है कि गाल ब्लैडर जब बहुत परेशान कर रहा है तो इसको ऑपरेशन करके बाहर निकाल देना चाहिए। इससे डरना नहीं चाहिए और क्योंकि गाल ब्लैडर निकलने के बाद आदमी अपना जीवन बिना किसी परेशानी के बिता लेता है। अगर ये पथरी नहीं निकाली जाती है तो कैंसर होने का खतरा बढ़ जाता है। चलिए दोस्तों, अब मैं बताता हूँ कि किडनी में स्टोन कहाँ पर बनते हैं और कैसे बनते हैं। तो इसके लिए हमें मूत्र प्रणाली का सहारा लेना पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों किडनियाँ मूत्र प्रणाली का एक मुख्य अंग है। हमारे शरीर में दो किडनी होती हैं जो स्वतंत्र रूप से अपना कार्य करती हैं। तो ये स्टोन एक किडनी में हो सकते हैं, दोनों में हो सकते हैं। तो ये स्टोन कैसे फॉर्म होते हैं, तो पहले तो मैं ये बता देता हूँ कि ये स्टोन किन किन तत्वों से मिलकर बनते हैं। किडनी में स्टोन कैल्शियम के साल्ट, जैसे कैल्शियम ऑक्सलेट या कैल्शियम फॉस्फेट या यूरिक एसिड से भी स्टोन्स बनते हैं, या यूरिक एसिड कैल्शियम के साथ मिलकर के जो केमिकल साल्ट बनाते हैं उससे भी ये स्टोन बन सकते हैं। अब ये स्टोन कैसे बनते हैं, इसके लिए हमें डाइजेशन सिस्टम का भी सहारा लेना पड़ेगा। मैं बताऊंगा कि ये कहाँ से किडनी में आते हैं। छोटी आंत और बड़ी आंत ने जो हमारे शरीर के उपयोगी पदार्थ अपने अंदर अवशोषित किए थे, ब्लड में भेज करके उस ब्लड को ये रीनल आर्टरीज गुर्दे की धमनियों द्वारा आते हैं और दोनों किडनियों में जाते हैं। यहाँ पर ये तरल पदार्थ फिल्टर होता है, तो ये कह सकते हैं कि ब्लड का फिल्ट्रेशन का काम ये किडनी करती हैं, या दूसरे शब्दों में कहें तो ये कह सकते हैं कि हमारे शरीर का ड्रेनेज सिस्टम का कार्य करते हैं। ये जब फिल्टर करती हैं तो फिल्टर के बाद जो ब्लड है वो ब्लड अलग होकर के लीवर में भेज दिया जाता है। वैसे तो ये तत्व जो ब्लड के अंदर मौजूद होते हैं, जो फिल्टर होने के बाद किडनी में रह जाते हैं और ये यूरिन के रास्ते निरंतर बाहर निकलते रहते हैं। जब कभी ये क्रिस्टल्स अधिक मात्रा में इकट्ठे हो जाते हैं जो यूरिन के रास्ते बाहर नहीं निकल पाते हैं, तब यहाँ पर स्टोन बनने लगता है। तो अब हम ये बताते हैं कि ये किडनी में स्टोन फॉर्मेशन से समस्या क्या-क्या हो सकती है। जब किडनी में पथरी बन जाती है तो ये टुकड़े कभी-कभी पेशाब के रास्ते यूरेटरी मूत्रवाहिनी में फंस जाते हैं और बहुत भयंकर दर्द करते हैं और आगे जा कर के ये मूत्राशय में इकट्ठे होकर के आगे मूत्रवाहिनी नली से जब बाहर निकालते हैं तो वहाँ भी फंस सकते हैं और बहुत दर्द करते हैं। तो सबसे बड़ी समस्या तो है किडनी में दर्द होना और यूरेटर मूत्रवाहिनी में बहुत बड़ा भयंकर दर्द होता है। तो इसको दर्द न हो इसके लिए अधिक से अधिक पानी पीना चाहिए, जिससे बहुत अधिक मात्रा में यूरिन बने और प्रेशर के साथ ये टुकड़े बाहर निकल जाते हैं तो हमें पता भी नहीं लगता है। जब ये टुकड़े बहुत अधिक इकट्ठे हो जाते हैं तो ठीक से ब्लड फिल्टर नहीं कर पाती हैं और किडनी अपना काम नहीं कर पाती हैं, ब्लड फिल्टर नहीं होता है, ब्लड शरीर में सही ढंग से नहीं पहुंच पाता है, तो बहुत सारी बीमारियां हो जाती हैं। किडनी में स्टोन न बने इसके लिए मुझे क्या उपाय करने चाहिए? तो सबसे पहला तो यह है कि अधिक पानी पीना चाहिए, कम से कम सात से आठ ग्लास पानी पीने से पेशाब खुलकर होती है तो ये छोटे छोटे टुकड़े जो हैं आराम से पेशाब के द्वारा निकलते रहते हैं, ये हमें पता भी नहीं लगता है और ये बह जाते हैं। तो एक तो ये है, यूरिन अधिक बननी चाहिए। कम से कम एक साधारण वयस्क मनुष्य का यूरिन 700 से 800 ml मिलीलीटर यूरिन बनना चाहिए और वो प्रतिदिन इतना निकलना चाहिए। जो लोग एक्सरसाइज करके या धूप में रहते हैं, जिनका पसीना अधिक निकल जाता है तो उनके शरीर के अंदर पानी की मात्रा कम हो जाती है तो उनका यूरिन कम बनता है तो उस समय उनको अधिक मात्रा में पानी पी लेना चाहिए जिससे कि यूरिन बने और जहाँ पर ये स्टोन इकट्ठे हुए हैं वो बाहर निकल जाएँ। दूसरा है कि सुबह छः बजे से पहले उठ कर के तीन चार ग्लास गुनगुना पानी पी कर के मल त्याग करना चाहिए और पेशाब भी जो है यूरिन इतना तेज प्रेशर से बनेगा कि जो भी रात में कोई स्टोन फॉर्मेशन हुआ है तो वो सब बाहर निकल जाएगा। किडनी की पथरी को तोड़ने के लिए दवाइयों का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे मेरे पहले वीडियो में बालम खीरा का काढ़ा और चूर्ण बना के बताया गया है, उससे भी पथरी पिघल करके निकल जाती है। और दूसरा वीडियो पत्थर चटा का है, जिसके पत्ते खाने से जो रसायन होता है उससे पथरी पिघल करके छोटी होकर के ये यूरिन के थ्रू बाहर निकल जाती है। किडनी के पथरी के लिए ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं है, ये दवाइयाँ खाने से टूट करके बाहर निकल जाती है। जब पथरी बन गई है तो हमें कैल्शियम से संबंधित चीज़ें जैसे बीन्स, चॉकलेट, कॉफ़ी, पालक, शकरकंद, चुकंदर, सोया मिल्क, मैदा, सुपारी आदि चीज़ें कम कर देना चाहिए। पूरी तरह से बंद न करें, नहीं तो दांतों और हड्डियों को मजबूती के लिए ज़रूरी है। कुछ लोगों के कमेंट्स आए हैं जैसे कि दवाई हमें कितनी दिन खानी चाहिए, पत्थर चटा का पत्ते कैसे यूज़ करें और बालम खीरा का काढ़ा कब पिएं, कैसे पिएं। तो इसके बारे में बताता हूं कि खाली पेट खाने से ये दवाइयाँ कुछ है जो ज़्यादा असर करती हैं, क्योंकि ये रसायन बनाती हैं जिससे पथरी पिघलती है। तो अच्छा रहे कि खाली पेट खाएं और दिन में दो बार यूज करें। दूसरा ये है कि ये पथरी एक दिन में नहीं बनी है, काफ़ी समय लगा है, तो इसको टूटने में भी काफ़ी समय लगेगा। तो धैर्य के साथ दवाइयों का प्रयोग करें। जब आपको लगे कि दर्द नहीं हो रहा है तो समझ लें कि हो सकता है कि पथरी बाहर निकल गई है और साल में एक बार अल्ट्रासाउंड अवश्य करा लें, चाहे वो गाल ब्लैडर की पथरी हो या किडनी की पथरी हो, दोनों पथरी सिर्फ अल्ट्रासाउंड से ही पता लगती हैं और इसका दूसरा कोई उपाय नहीं है कि आपके शरीर में पथरी है या नहीं है। और देखें कि पथरी अभी है या नहीं है, अगर है तो दवाइयों का प्रयोग करते रहें और धैर्य के साथ करें, निश्चित रूप से पथरी पिघल करके निकल जाएगी। दोस्तों, जब आपके कमेंट्स मिलते हैं मुझे खुशी होती है कि आप लोग जानना चाहते हैं और किस तरह की वीडियो आपको पसंद आते हैं, क्या-क्या बातें जानना चाहते हैं, वो आप कमेंट्स बॉक्स में अवश्य लिखें।
आशा करता हूँ कि अब आप लोग पथरी के बारे में जो भी डाउट्स हैं वो आपके क्लियर हो गए होंगे। कैसे बनती है, कैसे ठीक हो सकती है और पित्ताशय जो गाल ब्लैडर है, काफ़ी लोग पूछते हैं कि क्या दवाई खाने से गाल ब्लैडर की पथरी ठीक हो सकती है। वो मैं बता चुका हूँ कि गाल ब्लैडर की पथरी के लिए ऑपरेशन ही चाहिए, गाल ब्लैडर को बाहर निकालना ज़रूरी होता है। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए, जिससे अगले वीडियो आपको आसानी से मिल जाएं। आप लोग खुश रहिए। जय हिंद।